सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। मैं प्रसेनजीत आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। साथियों, आप अवगत ही हैं कि निष्ठा ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम वर्तमान में गतिमान है, जिसके मॉड्यूल नंबर एक, दो, तीन और चार को आपने पूर्ण कर लिया होगा। इसी क्रम में मॉड्यूल नंबर पाँच, शिक्षण अधिगम और मूल्यांकन में आईसीटी का समन्वय, उत्तर प्रदेश का दीक्षा लिंक भी प्राप्त हो गया है। इस मॉड्यूल को हमें 15 नवंबर 2020 तक पूर्ण करना है। मेरा आप सभी के लिए व्यक्तिगत सुझाव है कि निष्ठा प्रशिक्षण को पूर्ण करने में जल्दबाजी ना करें, क्योंकि प्रशिक्षण को जल्दी पूर्ण कर लेने से अधिक महत्वपूर्ण है प्रशिक्षण पर गहरी समझ बनाते हुए प्रश्नोत्तरी में अधिकतम अंक अर्जित करना। आज के इस वीडियो में मैं आपको इस मॉड्यूल की प्रश्नोत्तरी में पूछे गए सभी प्रश्नों के सही उत्तर बताने वाला हूं, जिससे कि आप अपने उत्तरों की जांच कर सकें। आइए प्रारंभ करते हैं इस मॉड्यूल की प्रश्नोत्तरी और जानते हैं एक एक कर सभी प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है, ई सामग्री निर्माण के निःशुल्क एवं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर या मंच है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, ऑडेसिटी और open shot video editor, H five P, Scratch और सभी। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, अर्थात निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, स्टेलेरियम, जियोजेब्रा, कॉलजियम और एवोगैड्रो विषय विशेष निःशुल्क और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं। Google Forms, Kahoot, Hot Potato और मेंटीमीटर आकलन के लिए ऑनलाइन टूल्स या प्लेटफॉर्म है। Open source video editor games और एनिमेशन बनाने के लिए फ्री ऑनलाइन प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है और फ्री माइंड और फ्री प्लान माइंड मैपिंग के निःशुल्क शैक्षिक सॉफ्टवेयर हैं, जिनका इस्तेमाल विचारों और अवधारणाओं की चित्र के माध्यम से प्रस्तुतिकरण के लिए किया जाता है। इसका सही उत्तर है open source video editor games और एनिमेशन बनाने के लिए फ्री ऑनलाइन प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है। अगला प्रश्न है, ई पाठशाला है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, सभी, सभी शैक्षिक ई संसाधनों जैसे पाठ्य पुस्तकें, ऑडियो, वीडियो, पत्र पत्रिका और अन्य प्रिंट और नॉन प्रिंट किस्म के शैक्षिक ई संसाधनों का प्रदर्शन और प्रसार। एक वेब पोर्टल या मोबाइल ऐप जो छात्रों, शिक्षकों, माता-पिता और शोधकर्ताओं के लिए शैक्षिक संसाधन उपलब्ध करता है और हर समय और हर जगह पर निशुल्क उपलब्ध। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, आईसीटी समेकित शिक्षण के लिए विषय वस्तु विश्लेषण की क्या आवश्यकता है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। आईसीटी उपकरणों का उपयोग करके कक्षा में विभिन्न गतिविधियों का आयोजन, सभी सीखने के परिणामों को प्राप्त करने और उनका आकलन करने के लिए उन अवधारणाओं पर जोर दें जहां आईसीटी को एकीकृत किया जा सकता है, और विभिन्न आईसीटी उपकरणों का उपयोग करके शिक्षण दृष्टिकोण या विधियों की योजना। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, ओपन एजुकेशनल रिसोर्स अर्थात OER हैं। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। NROER सुलभ स्कूल विषय अवधारणा आधारित एक पुस्तकालय है जिसमें ऑडियो वीडियो सीखने की वस्तुएं, चित्र, प्रश्न बैंक, गतिविधियां या प्रस्तुतियां हैं जिन्हें डाउनलोड और साझा किया जा सकता है और जिन पर टिप्पणी की जा सकती है। अधिगम शिक्षण और मूल्यांकन के लिए उपयोगी, स्वतंत्र रूप से उपलब्ध, खुले आम लाइसेंस प्राप्त सामग्री और मीडिया। सभी। और यह पूर्ण पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम सामग्री, मॉड्यूल, पाठ्यपुस्तक, स्ट्रीमिंग वीडियो, सॉफ्टवेयर और कोई भी अन्य उपकरण, सामग्री या तकनीक का समावेश है जो ज्ञान के अभिगमन में मदद करता है। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, अधिगम एवं शिक्षण के लिए आईसीटी क्यों महत्वपूर्ण है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। गुणवत्ता में सुधार के लिए, शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए, पारंपरिक विधि में बदलाव के लिए और सभी। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, ई सामग्री है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। रिपोजिटरी और वेब पोर्टल जैसे NROER, ई पाठशाला, साक्षात, ओलाब आदि से प्राप्त सामग्री। सूचना जो कि इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों, कंप्यूटर या संगणक जाल तंत्र जैसे इंटरनेट द्वारा उपलब्ध कराई जाए।
डिजिटल टेक्स्ट, चित्र, ऑडियो, वीडियो, एनिमेशन, इंटरैक्टिव और सिमुलेशन के रूप में सामग्री और सभी। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, आईसीटी संबंधित नहीं है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, कल्पना, सृजन, पुनः प्राप्ति और प्राप्त करना। इसका सही उत्तर है कल्पना। अगला प्रश्न है, आईसीटी कैसे अधिगम, शिक्षण और मूल्यांकन में सहयोग देता है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, स्वयं निर्धारित गति से अधिगम और अवधारणा निर्माण को प्रोत्साहित करता है, अधिगम के साधनों का कहीं भी और कभी भी अधिगम का अवसर प्रदान करता है, श्रव्य दृश्य सहित बहुज्ञानेंद्रिय ग्रहणशील रणनीति प्रदान करता है जिससे अधिगम की वृद्धि होती है और सभी। इसका सही उत्तर है सभी। अगला प्रश्न है, एक फ्री और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, जिसे कॉपीराइट धारक से पुनः उपयोग और पुनर्वितरण की अनुमति की आवश्यकता होती है, जिसे उपयोग करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है, कोई भी नहीं और स्वामित्व वाले सॉफ्टवेयर। इसका सही उत्तर है कोई भी नहीं। साथियों, यदि आपने इसी प्रकार प्रश्नों के उत्तर दिए होंगे तो आपका भी स्कोर 10 आउट ऑफ 10 रहा होगा। आप द्वारा इस प्रश्नोत्तरी में अर्जित किए गए अंक बहुत महत्वपूर्ण हैं। यदि आप अपने अंकों से संतुष्ट नहीं हैं तो आप रीप्ले बटन पर क्लिक कर अथवा प्रश्नोत्तरी को खोलकर प्रश्नों के उत्तर पुनः दे सकते हैं एवं उत्तरों को सबमिट कर अपना स्कोर सुधार सकते हैं। साथियों, यदि यह वीडियो आपको उपयोगी लगा हो तो लाइक कर दीजिए एवं अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। ऐसे ही उपयोगी वीडियोस का लिंक सबसे पहले पाने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप, फेसबुक एवं टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगले वीडियो तक के लिए आपसे अनुमति चाहता हूँ। जय हिंद।